So now we will see women earning household influence their children future. वो ख़वातीन जो जॉब करती हैं, जो इकोनॉमिक ग्रोथ में हिस्सा ले रही हैं, वो भी अपने बच्चों की ज़िंदगी पे इन्फ्लुएंस करती हैं। A woman's ability to generate household income and decide on its use is linked to her children's well-being and development. अगर उसके पास कुछ इख्तियार है, कुछ आमदनी उसके अपने हाथ में है, तो जाहिर है वो अपने बच्चे पे अपने मर्ज़ी से ख़र्च कर सकती और इसका बहुत फ़र्क पड़ेगा। Though the linkages are complex and not always positive. चूँकि बहुत से कल्चर्स हैं ना, हमारे कल्चर में भी ये बात है कि बेशक माँ कमाती हो, लेकिन उसका कंट्रोल जो है वो या तो उसके शौहर के पास होता है या फिर जो सीनियर फैमिली मेम्बर्स हैं उनके पास होता है। और जैसे अभी हमने अर्ज़ किया, दोनों बातें हैं। अगर माँ कमा रही है तो उसके पास पैसा तो होगा, वो बच्चों पे ख़र्च तो कर सकती है, लेकिन जितनी देर वो कमाती है उतनी देर बच्चों की केयर कौन करेगा, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। So women's increased access to and control over financial resources have been associated with improvements in child health and nutrition. देखिए, एक बात तो अंडरस्टूड है कि उसके पास पैसा है, वो ख़ुद कमा रही है, तो वो अपने बच्चे की खुराक और उसकी सेहत का ख्याल तो रख सकती है। So globally however, women continue to experience high rates of unemployment and vulnerable employment compared to men. अच्छा, जब ख़वातीन की मुलाजमत की बात आती है तो बड़ी हैरत अंगेज़ बात है कि अगर आप पढ़ी लिखी ख़वातीन, जैसे आजकल तेज़ी से ख़वातीन का पढ़ने का जो रेट है वो पहले की निस्बत, पहले सालों की निस्बत बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, बहुत ज़्यादा ख़वातीन तालीम हासिल कर रही हैं, लेकिन उनकी एम्प्लॉयमेंट का रेट उतना नहीं बढ़ा जिस हिसाब से वो एजुकेशन हासिल कर रही थी। वजह उसकी ये है कि ज़ाहिर है फिर वही घरेलू ज़िम्मेदारियाँ, बच्चे की पैदाइश, बच्चों की केयर, तो फिर इसलिए वो एम्प्लॉयमेंट में आ नहीं सकती, और अगर आ गई हैं तो अब वो इसको कंटिन्यू करना उनके लिए मुश्किल है। समटाइम्स अभी वो शादीशुदा नहीं थी, उन्होंने जॉब शुरू कर दी, फिर शादी हो गई, फिर जैसे ही बच्चे की पैदाइश शुरू होती है, चूँकि उस वक्त भी कुछ मसाइल हैं और बाद में भी ज़ाहिर है चाइल्ड केयर की ज़िम्मेदारी है, तो हो सकता है वो मुलाजमत छूट जाए, तो हम कहेंगे कि ये वुलनरेबल जॉब है उनकी। सो the thing is कि विमेन की जो इकोनॉमिक ग्रोथ है आ, या इकोनॉमिक कंट्रीब्यूशन है, उसको आप जब सेग्रीगेट करते हैं चाइल्ड केयर से तो प्रॉब्लम्स पैदा होते हैं। यही चाइल्ड केयर वो अगर घर में रह के कर सकती और आप उसको इकोनॉमिक ग्रोथ का हिस्सा समझ लें और इसकी इसको एक बड़ी कंट्रीब्यूशन समझें तो बहुत कम मसाइल होंगे। Women's migration for paid employment can have positive and negative consequences for the development of their children. देखिए, ऐसा भी तो होता है कि ज़रूरी नहीं कि जॉब घर पे ही लग जाए या घर के करीब लग जाए।
जॉब के लिए जैसे हमारे मुल्क में होता है, दूर दूर ट्रांसफ़र्स भी होते हैं या मौक़े ही इतनी दूर मिलते हैं। अब हमारे माहिरीन कहते हैं कि इस माइग्रेशन का जो असर है वो पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। पॉजिटिव इस तरह से कि कहीं उसको न्यूक्लियस फैमिली बनाने का मौका मिल गया, या वो इंडिपेंडेंट हो गई, या वो अपने बच्चे पे तवज्जो देने के लिए यकसू हो गई। और ये भी हो सकता है कि उसको बच्चे को छोड़ के जाना पड़े, तो फिर तो हालात ज़्यादा मखदूश हो जाएंगे। So many women having increased income generation opportunities are put under enormous pressures, as in most cases their increased income generating capacity is not paired with a decrease in the burden of care work. देखिए, बात फिर वहीं आ जाती है, अगर वो कमाती है तो उस दौरान चाइल्ड केयर कोई और करता है, तो लोगों को अक्सर इस बात पे भी एतराज़ होता है कि जॉब के लिए घर से ख़वातीन निकली हैं तो बच्चों का कौन अब ध्यान करे, तो वो प्रेशर उसके ऊपर रहता है आम तौर पे पाकिस्तानी मुआशरे के अंदर भी और इंटरनेशनली भी। ऐसा नहीं है कि माँ तो सारी दुनिया में माँ है ना, तो वहाँ भी अगर माँ घर छोड़ के बच्चा जाएगी तो उसको किसी ना किसी की केयर की ज़रूरत होगी। तो बजाय इसके कि उसकी मौजूदगी को गवर्नमेंट्स जो हैं वो तस्लीम करें और उसको इकोनॉमिक ग्रोथ का हिस्सा बनाएं, वहाँ भी यही हाल है, एक कॉन्फ्लिक्ट चलती है कि अगर माँ छोड़ के बच्चा जा रही है और फिर कमा रही है तो क्या वाकई उसकी कोई यानी कोई सब्स्टिट्यूट है, कोई नेमल बदल है कि बच्चे को फिर केयर जो है वो कौन देगा। इस सारे सिलसिले में जो उसकी रोज़मर्रा की एक्टिविटीज़ हैं, ख्वाह बच्चों की देखभाल है, ख्वाह घरदारी है, और कुछ घरों में बुज़ुर्ग भी हैं, उनकी भी देखभाल है, तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये उसकी जॉब को रिप्लेस नहीं करती बल्कि जॉब के साथ साथ चलती हैं। तो इस तरह से ख़वातीन जो हैं उनको हम ओवरबर्डन तो करते ही हैं।